गता चुनाब मा दलहर को गोशना पत्रमा आगावी पांच बर्स बित्र सोदेश में रोजगारी को अवस्ता सिर्जाना गरे रो बैदेशिक रोजगारी मा जानुपने बाद देता अंते गरने लचे समेटियो एदपी यो नोय एजेंडा भने होई न हरेक निर्बाचन मा रोजगारी को शिर्जाना को एजेंडा दलहल्वे गोशना पत्रमा उल्लेक करे पनी देश पाठा बैदेशिक रोजगारी मा जाने इवाहर को संक्या बड़ दो छो नेपाल को जनगड़ना दुहजार अठातर अनुशार पचास लाख युवा देश बाईर चन चालू आर्थिक बर्षको तथ्यांक हेरदा दैनिक करीब पंद्र से युवा रोजगारी को लागी बिदेशिने गरेका चन मुलुक का लाखं उर्जासिली उवालाई बेरोजगारी को बड़ दो संकटले अफ्टेयारो पार देश नेपाल मा प्रतेक बर्षस रम बजार मा बर्षेनी करीब पांस लाख मंदा बड़ी जन सक्ती प्रभेस करने भयता पनी रोजगारी को ब्रिदी दर निउम नच्छ बेरोजगारी को दर 11.4 प्रती सच तरह दलारू बने आपना गोशाना पत्र मार्फ़ सपना बांडने पनी सपना कारिनेन मा बने खासे चासो देखाउं देरन प्रमुक दलर्ले गोशणा पत्र मारफट रोजगारीको छेत्रमा देखायको सब्रना नेपाली कांग्रेस उदमसिल समादर रोजगारी नेपाली कांग्रेसको जिम्योवरी नारा पांच बर्षमा बारा लाख पचास अजार नया रोजगारी सिर्जाना गरने बिदेश पलायन उने समस्य कम गरना, प्राभिदिक सिछलायोर को इस्तर उन्नती सबे प्रदेश्मा अंत्रास्टे इस्तर को तालिम केंद्र संचालन गरने। नेकपा एमाले, मर्यादित स्रम सुरचित रोजगारी को नारा, पांस लाख को रोजगारी को अबसर सिर्जाना गरने। बयदेशिक रोजगारी मा जाने अरुलाई एकद्वार प्रणाली बाट सोज रुप मा सेवा प्रभाको ब्याबस्ता गरिने। सरकार मा उदा केई नगरे पनी अईले बने दोस बर्तमान सरकार मा थी थोपरना उद्धाच्छा। हमरो सरकार देची शुरुवात करेको सुशासन सामाचिक मियाएं साइतको सुशासन रा संब्रिद्धी का कारेकमारेको लागुगर नकर लागे। हमरो सरकार मा थी थोपरना उद्धाच्छा। हमरो सरकार मा थी थोपरना उद्धाच्छा। कि मुलुकको सब्itel ठुल चुन वत्ती वनेको ब्यरोजगारी हो पर ब्यरोजगारी संचाहं युवा संटिमेंट जोडने च तशेले युवाज शेंटिमेंटला संब्धन करने वनेको यहउटा सिक्छा हो और भृषजगारी ने उ हो तिसले शिक्छारा रोजगार बेवस्तित रुप मां सम्भधन करना का लागी, बिगत को सरकार मा पनी हामीले प्रियत्न करें। तर ठाके एती तत्यांक बने रा मेरो विभागन परेगोले मसाना तत्यांक चाहिना। तर अईले पनी यो सरकार लेता जन मुलुको इस्थाई राजनी तीको कुरा गरेको छा, समुन नतीको कुरा गरेको छा, यो संग जोडियरा जाने ने। तीनोटे ठुला दल्ले गोसाना पत्रामा आस्वासन बाडे अन्चार रोजगारीको अबसर्ता सिर्जाना गरना सके का चाहिना। बरुस सरकार मा भायका बेला बिभीन देशरु संग सम्झावता गरेर इवा जनसक्तिला बिदेश पलायन गराउना अग्रसाज चन। नेपालले 110 देश अरुलाई रोजगारीका लागी खुला गरेको चा। सरकार संग सम्झवता गरेर कोरिया मा चवाली सदार युवा कामदार को रूप मा चन। तेस्ते जापाम संग बार्षिक बी सदार युवालाई स्रमिक को रूप मा पठामने सम्झवता सरकार ले गरेको चौ। UK डेन्मार्क लगाई देश मा पनी मौसमी कामदार पठामन अग्रसर सरकारले मुलुक मा रोजगारी का अवसर सिर्जाना गर्न तर्प लाग देन गोशना पत्रमा रोजगारी को आस्पासन दिये पनी युवा जनसक्ती बिदेश पलायन गरायर रेमिटेंच को रकमा तर मार पने दावमा राजनितिक दलहरू देखिन चन।